स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करने वाले हैं टीटी वर्सेस गयाना के बीच में जो मैच खेला जाएगा आज का सीपीएल का, इसके बारे में फुल प्रीव्यू लेके आए हैं। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा तो आप अपनी खुद की टीम बना पाएंगे, आपको किसी की टीम की कॉपी करने की नीड नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस वीडियो में आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन और गाइडेंस शेयर कर दी जाएगी। और एक चीज़, इस वीडियो के बाद जो भी न्यूज़ आता है आफ्टर टॉस के बाद जो भी फर्दर अपडेट होता है वो सारी चीज़ें हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है। तो अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़रूरी है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया गया है, जो कि बिल्कुल फ्री है। तो जाइए और जुड़ जाइए, ठीक है। पिच रिपोर्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर इस टूर्नामेंट में पोर्ट ऑफ स्पेन में देखो, वैसे तो अगर हम बात करें तो ये एक डिसेंट ग्राउंड है जहाँ पर बहुत कम हाई स्कोरिंग मुकाबले देखने मिलते हैं। छियालीस मैचेस में से 190 के पास सिर्फ पाँच बार स्कोर गया है, यानी कि आप कह सकते हैं दस में से एक दो बार, ठीक है। उसके अलावा मैक्सिमम टाइम डेढ़ सौ के बिलो स्कोर रहा है और 170 से 189 के बीच में आठ बार स्कोर गया है, यानी डिसेंट स्कोरिंग हो सकता है अगर टीम खराब ना खेले तो। इस टूर्नामेंट में एक मुकाबला खेला गया जो कि चेजिंग टीम ने जीता है, 132 बने थे, उसको चेज कर लिया था बारबाडोस की टीम ने। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टीटी के आ, मतलब ट्रिनिडैड के उसमें ही मुकाबला हुआ था, जो ट्रिनिडैड की टीम से ही मुकाबला हुआ था। स्पिन ने पाँच विकेट और पेसर्स ने छः विकेट निकाले थे, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखना कि क्या हुआ था उस मैच में। इसके अलावा अगर हम बात करें तो रिसेंट थ्री मैचेस जो कि 2020 में खेले गए थे इसी ग्राउंड पे, तो उसमें भी इतना हाई स्कोरिंग मैच हुआ नहीं था, ऑलमोस्ट डिसेंट स्कोरिंग ही हुआ था। स्पिनर्स ने तेईस और पेसर्स ने सोलह विकेट निकाले हुए थे उस मैच में, उन तीनों मैच में, ठीक है, तीनों मैच मिलाकर, ठीक है। बट जो लास्ट मैच में हुआ वो मैंने आपको दिखाया, और अभी एक मैच और खेला जा रहा है, उसी बीच में ये वीडियो बना रहा हूँ, तो उस मैच पे भी थोड़ा ध्यान रखना कि उस मैच में क्या हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग फिर आप अपनी टीम में चेंजेस कर सकते हैं कि पिच रिपोर्ट क्या रहती है, ठीक है। वैसे मैं आपको कोशिश करूंगा कि फाइनल पिच रिपोर्ट टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूं अगर आता है तो। बहुत मुश्किल से सीपीएल का पिच रिपोर्ट मिलता है, बहुत मोस्ट ऑफ द टाइम तो आता भी नहीं है, ठीक है। तो वही चीज़ है। ओवरऑल अगर हम बात करें हेड टू हेड तो बीस मुकाबले खेले गए, गयाना ने आठ और ट्रिनिडैड ने बारह मुकाबले जीते हैं। दोनों ही टीम के बैटिंग बॉलिंग स्टाइल यहाँ पे देख सकते हो, कौन लेफ्ट हैंडर है कौन राइट हैंडर है, वो चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएगा। इनकी टीम में आप देखेंगे तो तीन लेफ्ट हैंडर है, इनकी टीम में भी तीन लेफ्ट हैंडर है। इनकी टीम से जो ऑफ स्पिनर है सुनील नरेन है, यहाँ पे ऑफ स्पिनर कोई नहीं है, तो ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखना। इसके अलावा अगर हम बात करें गयाना की टीम की playing eleven with recent score, तो जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है C Hemraj, Colin Ingram, Heinrich Klaasen, Shimron Hetmyer, Romario Shepherd, Odean Smith, Tabraiz Shamsi, Imran Tahir. But Keemo Paul Odean Smith से ज़्यादा ओवर डाल रहे हैं और इनसे ऊपर भी आ रहे हैं बैटिंग करने में, तो इनको अगर ओवर नहीं कटेंगे इनके तो ये ज़्यादा टैलेंटेड प्लेयर है इन कंपेयर टू ओडेन स्मिथ, ठीक है। इंजरी से इनका काम थोड़ा ख़राब हुआ है, तो ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखना। इसके अलावा रिसेंट फॉर्म शाई होप का उतना अच्छा नहीं है। सी हेमराज का एक मैच छोड़ दिया जाए तो दो मैच में फ्लॉप रहे हैं। कॉलिन इंग्राम पहले मैच में कुछ खास नहीं कर पाए। हेनरिच क्लासेन ने अपना टैलेंट दिखाया लास्ट मैच में, हिटमायर ने लगातार रन बनाए। कीमो पॉल ने लास्ट मैच में मौका मिला, अच्छा पारी खेला। उसके बाद शेफर्ड ने अच्छा किया हुआ है, ओडेन स्मिथ ने ठीक ठाक की, किया हुआ है परफॉर्मेंस। उसके अलावा तबरेज़ शामसी ने और इमरान ताहिर ने अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है।
अब इनकी टीम से देख लेंगे कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है और कितने ओवर की बॉलिंग करता है। पावर प्ले में ये लोग किसी को भी लेके आ जाते हैं। डेथ में Keemo Paul, Odean Smith, Romario Shepherd. Starting में ओडेन स्मिथ और रोमारियो शेफर्ड आ रहे थे, बट लास्ट के कुछ मैचेस में कीमो पॉल को डेथ में गेंदबाजी दी गई है। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर की बॉलिंग डालते हैं, एक तो जी मोटी हो गए, उसके बाद तबरेज़ शामसी ने ठीक ठाक ओवर डाले हुए हैं, एक मैच में इनका भी ओवर कट गया था, और इमरान ताहिर ने ठीक ठाक ओवर डाले हुए हैं। उसके अलावा कीमो पॉल दो तीन ओवर डालते हैं, रोमारियो शेफर्ड के चांसेस रहते हैं अधिक ओवर डालने के, ओडेन स्मिथ लास्ट दो मैचेस से शेयर कर रहे हैं, तो ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखना। इनके टीम के बेंच प्लेयर में कोई है नहीं, एक पॉल स्टर्लिंग है। अब इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर देख सकते हो स्टैट्स वाइज, जो कि हेनरिच क्लासन यहाँ से इंपॉर्टेंट है, स्टैट्स अच्छा रखते हैं। पॉल स्टर्लिंग, हिटमायर, चंद्रपॉल हेमराज और कॉलिन इंग्राम, ये लोग स्टैट्स अच्छा रखते हैं। इसके बाद यहाँ पे अगर आप देखेंगे ऑलराउंडर सेक्शन से Odean Smith, Romario Shepherd, Keemo Paul का रिकॉर्ड अच्छा है, और बॉलिंग सेक्शन से तबरेज़ शामसी, इमरान ताहिर, जी मोटी का रिकॉर्ड अच्छा है। इसके अलावा कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो आप उसका स्टैट्स यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। ट्रिनिडाड की बात करें playing eleven with recent form, तो जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है निकोलस पूरन ने ओपन किया था, बावन रन की पारी खेली, Colin Munro, Tim Seifert, Sunil Narine, and Russell, Ravi Rampaul और डुपाविलन। बट यहाँ से पोलार्ड जो कि आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, ये कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। वेबस्टर थोड़े इनकंसिस्टेंट रहते हैं, ये भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे सकते हैं कभी भी अगर कंसिस्टेंट हो गए तो। इसके अलावा अब अब बात करें कि लास्ट मैच के परफॉर्मेंस आप इनके नाम के आगे देख सकते हैं। अब बात करते हैं कौन कितने ओवर की बॉलिंग डालता है और कहाँ पे बॉलिंग डालता है, तो वो है रवि रामपॉल, डुपाविलन ओपन करते हैं बॉलिंग से। डेथ में भी ऑलमोस्ट यही दोनों आते हैं, बट अंदर असल भी डेथ में बॉलिंग कराने के लिए जाने जाता है और डेथ में आ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो इनकी टीम से अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग डालता है डुपाविलन, रवि रामपॉल, सुनील नरेन, इनके अच्छे खासे चांसेस है। बाकी के जो ये ओवर्स जो प्लेयर्स हैं ये लोग आठ ओवर्स मिलकर शेयर करते हैं। अब वो अंदर असल ज़्यादा चांसेस रखते हैं बॉलिंग डालने के, उसके बाद सेकुगे प्रसन्ना, then Jayden Seales, उसके अलावा फिर अगर मौका मिला तो कैरन पोलार्ड बॉलिंग डालते हैं, तो ये चीज़ें ध्यान रखना। इसके अलावा इनके बेंच प्लेयर देख सकते हो, अकील हुसैन अभी फिट नहीं है, अगर फिट होंगे तो ये कंफर्म खेलेंगे और अच्छे खासे ओवर भी डालेंगे। इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है स्टैट्स वाइज वो है निकोलस पूरन, टिम साइफर्ट और यहाँ से कॉलिन मुनरो, थोड़ा सा फॉर्म गड़बड़ है इनका, लेकिन कॉलिन मुनरो और कैरन पोलार्ड यहाँ से इंपॉर्टेंट है स्टैट्स वाइज। ऑलराउंडर सेक्शन में रसल, नरेन और सेकुगे प्रसन्ना इंपॉर्टेंट है स्टैट्स वाइज। इसके अलावा आकिल हुसैन, रवि रामपॉल, महेश तीक्षणा और यहाँ से एस लेवाइस और डुपाविलन, ये लोग इंपॉर्टेंट है स्टैट्स वाइज, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे इनकी टीम के हेड टू हेड स्टैट्स कि कौन सा प्लेयर का स्टैट्स अच्छा है जब ये दोनों टीमें आपस में खेलते हैं। तो तो गयाना की तरफ से अगर हम बात करें तो सिमरन हिटमायर, रोमारियो शेफर्ड का बल्लेबाजी से रिकॉर्ड अच्छा है और उसके बाद कॉलिन मुनरो अड़तालीस का एवरेज है और रोमारियो कैरन पोलार्ड तैंतीस का, निकोलस पूरन पच्चीस का एवरेज है। बाकी सबका थोड़ा डिसेंट सा रिकॉर्ड है। अब गयाना की तरफ से हम बॉलिंग की अगर बात करें तो वी परमॉल जो कि खेल नहीं रहे, बारह मैच में तेरह विकेट, रोमारियो शेफर्ड आठ मैच में ग्यारह विकेट। इसके अलावा सुनील नारायण ग्यारह मैच में सत्रह, खैरी पैरी दस मैच में चौदह, रवि रामपॉल दो मैच में पाँच विकेट है। ये हेड टू हेड स्टैट्स है बॉलिंग से, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें वेन्यू स्टैट्स, यानी कि जब ये दोनों टीमें टीम के प्लेयर्स इस ग्राउंड पे खेलते हैं, चाहे किसी भी टीम के लिए या किसी भी टीम के अगेंस्ट, पर्टिकुलर प्लेयर का रिकॉर्ड कैसा है। गयाना की तरफ से अगर आप देखेंगे तो सी हमराज का रिकॉर्ड अच्छा है, कीमो पॉल का बल्लेबाजी से रिकॉर्ड अच्छा है, रोमारियो सेफर्ट का रिकॉर्ड अच्छा है। इसी प्रकार से अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो कॉलिन मुनरो का रिकॉर्ड अच्छा है, एंड रसल का रिकॉर्ड अच्छा है, कैरन पोलार्ड, निकोलस पूरन और टिम साइफर्ट का रिकॉर्ड अच्छा है इस ग्राउंड पे, ठीक है। इसी प्रकार से अगर हम बात करें तो गयाना वी परमॉल का रिकॉर्ड डिसेंट है, इसमें ऑलमोस्ट डिसेंट रिकॉर्ड है। ओडन स्मिथ का एक मैच में तीन विकेट है इस ग्राउंड पे। और अगर हम बात करें ट्रिनिडैड की तो Sunil Narine and Russell, Akeal Hosein और जेडन सील्स का रिकॉर्ड बेहतर है, जब जब इन्होंने मैच खेले हैं विकेट्स निकाले। बाकी सबका भी डिसेंट सा रिकॉर्ड है। थोड़ा सा ये देख लेते हैं कौन सा प्लेयर किस बॉलर के सामने स्ट्रगल करता है। कॉलिन मुनरो फॉर्म से तो जूझ रहे हैं थोड़ा सा, लेकिन इमरान ताहिर के अगेंस्ट छियासठ गेंद में तीन बार आउट हुए हैं, लेकिन अठहत्तर रन भी बनाए। वी परमॉल ने इनको एक बार आउट किया। कैरन पोलार्ड को ताहिर ने पचपन गेंद में तीन बार आउट जरूर किया, लेकिन सिक्सटी नाइन रन भी दिए हैं। सेफर्ट ने इनको बीस गेंद में दो बार आउट किया हुआ और इक्कीस रन दिए हैं। रसल को ताहिर ने इक्यावन गेंद में तीन बार आउट जरूर किया, लेकिन पैंसठ रन भी दिए हैं, ठीक है। प्रसन्ना एक बार आउट हुए हैं, ज़्यादा कुछ है नहीं। उसके बाद हिटमायर सुनील नरेन से एक बार आउट हुए हैं सैंतालीस गेंद में एक बार आउट हुए हैं। उसके अलावा साई होप एक बार आउट हुए हैं, ज़्यादा कुछ है नहीं। हेमराज भी एक बार आउट है, पॉल स्टर्लिंग खेल नहीं रहे। तो दोस्तों पॉल स्टर्लिंग अगर खेलेंगे तो रवि रामपॉल इनको आठ गेंद में तीन बार आउट किया हुआ है। इसके अलावा अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ, प्लेयर सिलेक्शन की तरफ, किस प्लेयर को कब हम ले सकते हैं और कब नहीं। विकेट कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करेंगे दोस्तों। यहाँ पे देखो आपके पास दो अच्छे ऑप्शन हैं, तो ये चारों ही ऑप्शन जो खेल रहे हैं, लेकिन फॉर्म वाइज दो अच्छे ऑप्शन है। निकोलस पूरन पहले मिडल ऑर्डर में खेल रहे थे तो उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, बट ओपन करने आए तो बावन रन की पारी खेली। हालांकि ये थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट रहे हैं, अभी कंफर्म नहीं है फिर से पचास रन बनाएंगे कि नहीं, बट ओपन कर रहे हैं तो मैंने इनको ले लिया है। उसके बाद आप हेनरिच क्लासन को भी ले सकते हैं। इनका थोड़ा सा एक रिस्क रहता है बल्लेबाजी का, प्रमोशन और डिमोशन अकॉर्डिंग टू सिचुएशन रहता है कि अगर ज़रूरत पड़ रही है ज़्यादा तेज़ी से रन बनाने की तो प्रमोट हो जाते हैं, अदरवाइज डिमोट हो जाते हैं। तो लास्ट मैच में तो चौथे नंबर पे आए थे, इकसठ रन की पारी खेली थी, विकेट कीपिंग यही कर रहे हैं अपनी टीम से। तो अगर इनकी टीम पहले बल्लेबाजी करे तो आप इनको कंसीडर कर सकते हो in place of Nicholas Pooran. Shai Hope wicket keeping नहीं कर रहे हैं और टी ट्वेंटी के हिसाब से उतने ग्रेट प्लेयर नहीं है जितने कि वनडे के लेवल के हैं, तो मैं ज़्यादा इनको लेता नहीं हूँ, थोड़ा सा स्ट्राइक रेट का इशू रहता है इनका। टिम साइफर्ट बल्लेबाज तो बहुत अच्छे हैं और अपने आप को प्रूफ भी कई बार कर चुके हैं, अलग अलग कंडीशन में, इंडियन कंडीशन में भी रन बनाए हैं, कैरेबियन कंडीशन में भी रन बनाए हैं, लेकिन अभी फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ चल रहा है और विकेट कीपिंग ये कर रहे हैं अपनी टीम से, तो थोड़ा सा जो रिस्क लेना चाहे मिनी जीएल में टिम साइफर्ट को ले सकते हो। उसके बाद बल्लेबाजी सेक्शन से सिमरन हिटमायर एक अच्छे खासे पिक, क्योंकि लगातार रन बना रहे हैं, चाहे पाँचवें पे आए या चौथे पे आए, ये आपको लगातार रन बनाते हुए दिखेंगे क्योंकि टीम के कप्तान है और सीपीएल में इनका रिकॉर्ड अच्छा रहता है। कॉलिन मुनरो स्ट्रगल कर रहे हैं, नो डाउट अभी तक उतना अच्छा पारी नहीं आया जिसके लिए जाने जाते हैं, बट सीपीएल में खेलने का एक्सपीरियंस है, कैरेबियन कंडीशन में खेलने का एक्सपीरियंस है, थोड़े से हिट और मिस टाइप के प्लेयर जरूर हैं। अभी के लिए मैंने इनको लिया हुआ है, अगर इनकी टीम चेज कर रही हो तो आप टी वेबस्टर को ले सकते हो, बट मैं कहूँगा टी वेबस्टर से अच्छा खासा टैलेंट इनमें है। उसके अलावा सी हेमराज आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। टी वेबस्टर बल्लेबाज तो अच्छे हैं, इनको अच्छा खासा पारी खेलना आता है, बड़ी पारी बिल्ड करना आता है, लेकिन दिक्कत कहाँ पे आ जाती है कि ये इनकंसिस्टेंट रहते हैं, तो भरोसेमंद नहीं है। सी हेमराज ये भी अच्छे खासी पारी खेल लेते हैं, लेकिन वही है कि कभी कभार बड़ी पारी को बिल्ड करने में दिक्कतें आती हैं और कभी कभार हो गया तो हो गया, अदरवाइज ये भी बहुत जल्दी आउट हो जाते हैं। जो दिक्कत यहाँ पे आती है कि इनिंग स्टार्ट भी अच्छा मिल गया तो बड़ी पारी में बिल्ड करना उसको थोड़ा सा इनको दिक्कत लगता है, मतलब उतना नहीं कर पाते हैं, most of the time fail हो जाते हैं। बट कभी कभार कर भी सकते हैं, क्रिकेटर है तभी यहाँ तक पहुँचे, but most of the time जो पॉसिबिलिटीज़ है वो मैं आपको बता रहा हूँ। उसके अलावा कैरन पोलार्ड फॉर्म से थोड़ा जूझ रहे हैं और बल्लेबाजी कभी करें कर रहे हैं तो सॉरी गेंदबाजी कभी कर रहे हैं तो नहीं कर रहे हैं, तो वो एक रिस्की मूवी रहेगा इनको लेना। कॉलिन इंग्राम देखो ट्रस्टेड बल्लेबाज हैं, थोड़ा सा क्रिकेट से दूर रहे थे, थोड़ा सा समय ज़रूर लगेगा, लेकिन वन डाउन के अच्छे पोजीशन के खिलाड़ी हैं, most of the time runs बनाते हैं, तो आप इनको अपनी टीम में लेके जा सकते हैं। कंसिस्टेंट स्कोरिंग के लिए जाने जाते हैं, इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है। बाकी नीचे कोई उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन में थोड़ा सा मैंने रिस्क लिया है। रिस्क क्या लिया है, देखो सुनील नरेन को तो लेना ही है क्योंकि सामने वैसे भी तीन लेफ्ट हैंडर है, विकेट टेकिंग बॉलर है, बल्लेबाजी में एनी टाइम प्रमोट हो सकते हैं। लास्ट मैच में ओपन नहीं किया था, मिडल ऑर्डर में आए थे। Romario Shepherd wicket taking bowler है, डेथ में आने के चांसेस ज़्यादा रखते हैं, ओवर कटने के चांसेस भी नहीं है, और उसके अलावा ये आपको रन्स भी बना के दे सकते हैं। रसल को मैंने ले लिया है, देखो लास्ट मैच में भले मैंने इनको मिस किया, इन्होंने कुछ नहीं किया, लेकिन हर मैच में ज़रूरी नहीं है कि कुछ नहीं करेंगे, किसी ना किसी मैच में ये बड़ा धमाका कर देंगे, खासकर जब इनकी टीम फर्स्ट बॉलिंग डाले तब ये डेथ में भी आ सकते हैं। और फर्स्ट बैटिंग में भी एक रिस्क रहेगा कि अगर बैटिंग आ गई तो ये मतलब बहुत तेज़ी से रन बटोर सकते हैं बहुत कम गेंदों में। तो एज अ प्लेयर तो मैं इनको लेके जा रहा हूँ, अगर आप इनकी जगह पे ओडेन स्मिथ को लेना चाहते हो तो ले सकते हो। मैंने ओडेन स्मिथ को क्यों नहीं लिया है, क्योंकि देखो मैंने कीमो पॉल को लिया है। कीमो पॉल को क्यों लिया है, ये टैलेंट वाइज देखा जाए तो सेफर्ड और ओडेन स्मिथ से ज़्यादा बेहतर है। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, रिसेंटली आप कहेंगे यार इतना अच्छा परफॉर्मेंस रहा नहीं है, सिलेक्शन भी रहा है इनका, लेकिन टीम में खिलाते नहीं है, ये इंजरी के कारण बहुत पीछे रह गए हैं। अदरवाइज लास्ट मैच में आपने देखा होगा डेथ में गेंदबाजी करने आ रहे हैं, लास्ट दो मैचेज में तीन तीन ओवर की गेंदबाजी डाली है, ओडेन स्मिथ ने दो दो ओवर की गेंदबाजी डाली है और ओडेन स्मिथ से ऊपर बल्लेबाजी के लिए कीमो पॉल आ रहे हैं। तो टैलेंटेड तो कीमो पॉल ज़्यादा, अगर मौका मिलेगा तो ये अच्छा परफॉर्मेंस करने के चांसेस ज़्यादा रखेंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि ओडेन स्मिथ नहीं परफॉर्मेंस करेंगे, ओडेन स्मिथ के मुकाबले कीमो पॉल के चांसेस ज़्यादा हैं परफॉर्मेंस करने के according to form, according to ability. लेकिन ओडेन स्मिथ ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, हो सकता है कि ये पासा उल्टा पड़ जाए मेरा, ठीक है। तो आप सेफ जाना चाहते हो तो कीमो पॉल की जगह ओडेन स्मिथ को ले लो। अभी के लिए मैंने कीमो पॉल को लिया हुआ है, ठीक है, थोड़ा रिस्क लेके। खास करके फर्स्ट गेंदबाजी में ये आपको डेथ में भी दिखेंगे। ओडेन स्मिथ के ओवर कट रहे हैं, लास्ट दो मैच से दो दो ओवर डाला हुआ है। अब ये भी हो सकता है कि लास्ट मैच में ये महंगे साबित हुए थे तो ओवर कट गया था, लेकिन जब सेकंड लास्ट मैच में ये दो ओवर में सिर्फ दस रन दिए थे, ओडेन स्मिथ फिर भी ओवर कटे थे। तो मैं श्योर नहीं हूँ कि ओवर इनके क्यों कट रहे हैं। क्योंकि प्रसन्ना मिनी जील में जरूर ट्राई कर लेना, कभी कभार सरप्राइज विकेट लेके जा, सरप्राइजिंगली ये आपको दो तीन विकेट लेते हुए दिख सकते हैं और बल्लेबाजी में भी हिट्स लगाना जानते हैं। श्रीलंका के ऑलराउंडर है, आप ग्रैंड लीग में मिनी जील में ट्राई कर सकते हो। फाइनल अपडेट जो भी मिलेगा आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में मैंने दे दिया है, तो जल्दी से जाके जुड़ जाइएगा। यहाँ से तबरेज़ शम्सी मस्ट पिक रहेंगे क्योंकि विकेट टेकिंग बॉलर है और फॉर्म भी अच्छा है। आ, कभी कभार ओवर कट सकते हैं इनके, लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ कि ओवर ये डालें। रवि रामपॉल और डुपाविलन दोनों विकेट टेकिंग बॉलर हैं। रवि रामपॉल तो एक्सपीरियंस्ड भी है, इनके पास कटर्स हैं, इनके पास स्लोअर वंस है, इनके पास अच्छे खासे वेरिएशन है, चालाकी से गेंदबाजी करते हैं, तो इनको विकेट मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, खास करके फर्स्ट इनिंग में। सेकंड इनिंग हो या फर्स्ट इनिंग हो, डुपाविलन विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं। फर्स्ट इनिंग में दथ में भी आते हैं तो वहाँ तो मस्त पिक रहेंगे। उसके अलावा जी मोटी और इमरान ताहिर, ये लोग भी अच्छे ऑप्शन है, चाहे स्मॉल लीग हो चाहे ग्रैंड लीग हो। लेकिन ताहिर का फॉर्म उतना अच्छा चल नहीं रहा है जिसके लिए जाने जाता है बल्क में विकेट निकालने के लिए। अभी इन्होंने सिर्फ एक एक विकेट निकाला हुआ है तो मैंने मिस करने का रिस्क ले लिया, बट ये ऐसे गेंदबाज कभी भी गुच्छे में विकेट लेके जा सकते हैं। जी मोटी का इंटरनेशनल लेवल पे परफॉर्मेंस अच्छा रहा था, बट यहाँ पे लास्ट दो मैच में परफॉर्मेंस उतना अच्छा रहा नहीं है, बट ये कभी भी गुच्छे में विकेट लेके जा सकते हैं क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे परफॉर्मेंस किया हुआ है। जेडिन शील्ड्स के ओवर कर सकते हैं तो उतने अच्छे ऑप्शन नहीं है। उसके अलावा नीचे कोई उतना अच्छा प्लेयर है नहीं जो कि खेल रहा हो। तो अब चलते हैं टीम प्रीव्यू की तरफ। कुछ इस प्रकार से टीम हो रहा है जहाँ पे कप्तानी मैंने नरेन को दी है, वाइस कप्तानी सेफर्ट को दी है। आपके पास अगर रसल आप बनाना चाह रहे हो तो रसल को बना सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा पिच देखना कि पिच किस तरीके से बिहेव करी है। फर्स्ट मैच में जो हमने आपको पिच रिपोर्ट दिखाया इतना ज़्यादा रन्स तो नहीं बना। सेकंड मैच अभी हो रहा है तो उसमें देखना किस तरीके से रन्स बन रहा है, पिच बिहेव कर रहा है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग देखेंगे। आप पिच रिपोर्ट अगर मुझे मिल गया तो मैं आपको टेलीग्राम पे भी शेयर कर दूंगा, क्योंकि कभी कभार नहीं भी आता है सीपीएल का पिच रिपोर्ट, ठीक है। लेकिन जब आता है तो मैं आपको बता दूंगा टेलीग्राम पे। तो स्मॉल लीग में ये लोग को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। अगर आपने ओडेन स्मिथ को लिया है तो उनको भी आप कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन, ठीक है। और ग्रैंड लीग में Nicholas Pooran, Colin Ingram, Keemo Paul, Odean Smith जिसको भी आपने लिया, और डेथ बॉलर्स। अगर जैसे कि राम, रामपोल की टीम पहले बॉलिंग डाल रही है तो यहाँ पे रवि रामपोल और डुपाविलन, और अगर यहाँ से इनकी टीम पहले बॉलिंग डाल रही है तो सेफर्ट, कीमो पॉल, इन लोगों को कर सकते हो, ठीक है। तो ये डेथ बॉलर्स हो गए। उसके अलावा ग्रैंड लीग हो या स्मॉल लीग हो, आप किस प्लेयर को एज अ प्लेयर मतलब ग्रैंड लीग में या स्मॉल लीग में ट्रम्प पिक के तौर पे यूज़ कर सकते हो। Heinrich Klaasen, C Hemraj, T Webster, Keemo Paul, Imran Tahir, Tim Seifert, इन लोगों को आप एज अ प्लेयर अपनी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम में यदि आप रिस्क लेना चाहें तो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन जिस तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया था इनको ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप लोग ट्राई करना चाहो तो कोई फोर्स नहीं है। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करूंगा टीम से रिलेटेड, तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना मत भूलना, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया है। तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। Thank you so much दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।